दॉक्र सुब्रमन्यम स्वामी जी ने जब इसके बारे में बात की थी और मैंने इसकी जानकारी भी ली और वो कागजात भी देखे तो मुझे उसमें जो बाते दिखाई पड़ी उन्होंने वहाँ पर लिखा हुआ है ब्रिटीजन ब्रिटीश सिटीजन है वें तो जब मैंने देखा तो उन्होंने इस बात के लिए मांग भी उठाई थी कि इसकी पुष्टी की जाए तो जब पार्लियमेट में मैं इस बारे में जानकारी ली तो वहाँ पर वो सत्ता नहीं थी जो उन्होंने उन कागजातों में लिखी थी तो मुझे लगा कि ये गलत है क्योंकि जिस पार्टी ने इस देश पर इतने सालों राज किया और उसी पार्टी के उपाद्धेक्षे राहुल गांदी और सांसद एक बारनी पहले भी सांसद रहे हैं तो जब कोई अपना वचन पत्र भरता है सांसद होने के वक्त जब इलेक्शन कामिशन में जो फॉर्म होता है तो उसमें कसम भी खाते हैं शपत भी खाते हैं और उसमें पूरा सत्य लिखते हैं तो जब हम वहाँ पर भारत के नागरिक हैं ये लिखते हैं और एक तरफ एक कंपनी में जब इंग्लेंड में उनका कोई कंपनी उन्होंने खोला था उसके बैक आप लिमिटेड करके तो उसके अंदर उन्होंने ब्रिटिश नागरिक्ता बताए थी तो ये दोहरी नागरिक्ता लिखने की वज़ह क्या थी और ऐसा है तो उन्होंने भारत के समविधान के अंदर जो आता है उसके तहत हमारा इलेक्शन कमिशन का फॉर्म आता है उसमें उन्होंने चुपाया क्यों उस बात को और यदि वे वहां के नागरिक है या यहां के नागरिक है इस सत्य को बाहर लाना बहुत जरूरी है इसकी मांग मैंने हमारी स्पीकर मैडम है सुमित्रा महादिन जी उनको पत्र लिख करके कहा कि यह भारत देश के नागरिकों का हक है जानना कि उनके जो सांसद है वह ब्रिटिश के नागरिक है या भारत के नागरिक है और यदि उसमें कोई असत्य बात पाई जाती है तो उनकी नागरिकता रद होनी चाहिए और उनका संसद होने का जो आधिकार है वो भी रद होना चाहिए क्योंकि ये तो देश के साथ धोखा है और स्वामी डॉक्टर सुब्रमन्यम स्वामी ने उसकी जो पूरी रिपोर्ट बनाई थी और अपील की थी उसके लिए संसद में उसके लिए फिर एक संसद होने के नाते मैंने वो चिठी लिख करके उसमें साथ दिया है